Hi guys, this is Alia Bhatt. You're watching Expose India. Keep watching.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Expose India. मैं हूं आपके साथ आयुषी श्रीवास्तव। दिल्ली में 8 नवंबर को अचानक हुई तिरालीस लोगों की मौत ने हर किसी को सन्न कर दिया। दिल्ली के रिहायशी इलाके में बनी एक गैर कानूनी फैक्ट्री में रविवार को ऐसी आग लगी कि वहां काम करने वाले लोग हमेशा के लिए सोते रह गए। वहीं दिल्ली में हुई इस दर्दनाक हादसे से सबक लेते हुए उत्तर प्रदेश में ऐसी कोई घटना ना हो, इसके लिए उत्तर प्रदेश में तैयारियां शुरू की गई हैं। लेकिन आखिर किस तरह की तैयारियां यूपी सरकार के फायर फाइटर विभाग की तरफ से की जा रही हैं, इस बारे में हमारे संवाददाता विजय त्रिपाठी ने डीजी फायर विश्वजीत महापात्रा से खास बातचीत की।
दिल्ली की घटना के बाद जहां आग लगने से तिरालीस लोगों की मौत हो गई, अब उत्तर प्रदेश में भी इसकी तैयारी क्या है और कितनी यूपी सरकार के फायर फाइटर विभाग तैयार हैं, इसके लिए ज़्यादा बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डीजी फायर विश्वजीत महापात्रा साहब। उनसे पूछेंगे कि क्या उत्तर प्रदेश में भी अगर कोई इस तरीके की बड़ी घटना घटती है तो उसके लिए फायर विभाग तैयार है, क्या तैयारियां हैं और क्या अभी तक जो उनकी कमियां रही हैं उस पर उन्होंने क्या तैयारी की है। ज़्यादा बात करने के लिए हम उनसे सीधे पूछेंगे। सर, Expose India पर आपका स्वागत है। सबसे बड़ा सवाल है सर, घटना घट जाने के बाद ही अमूमन विभाग जो है इस पर बातचीत करते हैं और इसकी चिंता करते हैं, तो क्या लगता है सर कि कुछ पहले से तैयारियां होना बहुत ज़रूरी है? अभी तक क्या तैयारियां हुई हैं और क्या कमियां रह गई हैं, उस पर कुछ चर्चा कर रही है विभाग?
हाँ बिल्कुल, आपने सही कहा कि आग बुझाने से ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आग को रोकना, जो प्रिवेंटिव मेजर्स को समय से लेना अति आवश्यक है। इसका कई पहलू है। एक तो फायर डिपार्टमेंट है, फायर डिपार्टमेंट के फायरमैन से लेके सीएफओ या जो प्रशिक्षित अधिकारी कर्मचारी हैं उनकी तैयारी, उनकी प्रशिक्षण, ये बहुत ज़रूरी है जो हम कर, करा रहे हैं। इसके अलावा हमारे जो वाहन है, जो उपकरण है, वो बिल्कुल सही ऑपरेशनल रेडीनेस में रहे, इसको देखना भी ज़रूरी है। और हमारा रिस्पॉन्स टाइम, फायर डिपार्टमेंट की रिस्पॉन्स टाइम कम से कम हो, इसके लिए भी रिहर्सल होनी चाहिए, टेस्ट कॉल होनी चाहिए जो हम करा रहे हैं। ये बहुत ज़रूरी है ताकि कॉल, फायर कॉल मिलने पर कम से कम टाइम पर मौके पर पहुंचें, तभी उससे काफ़ी आग पर काबू पाने के लिए मदद मिलती है। दूसरा पहलू ये है कि जनता को जागरूक किया जाए। आग को रोकने के लिए एक घर में जो आग होती है सिलेंडर से या शॉर्ट सर्किट से, उसको कैसे रोका जा सकता है, फायर ब्रिगेड को तो सूचना तुरंत देनी चाहिए। इस संबंध में हमारे जो भी स्टाफ हैं वो अपने अपने जनपदों में विभिन्न स्कूल, कॉलेज और अन्य फैक्ट्री, रेजिडेंशियल सोसाइटी वगैरह सभी जगह जाके लोगों को, समूहों को एड्रेस करते हैं और वहाँ डेमो भी दिखाते हैं। ये प्रक्रिया जारी है और हमारे पास हर महीने रिपोर्ट्स आते हैं कि कितने उन्होंने प्रचार प्रसार प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया, वहाँ कितने लोग भाग लिए।
इसके अलावा जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग है या जो संवेदनशील भवन है, वहाँ पर मॉक ड्रिल कराई जाती है ताकि दुर्घटना की स्थिति में कैसे एस्केप किया जाए, किस तरह से रेस्क्यू किया जाए, किस तरह से आग पर काबू पाया जाए, वो प्रशिक्षित दमकल कर्मचारी अधिकारियों के अलावा जो जनता के लोग उनके साथ मिलकर मॉक ड्रिल कराई जाती है और काफ़ी संख्या में mock drill hospital, schools, factories और बिल्डिंग्स, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स में हर महीने आयोजित हो रहे हैं और रिपोर्ट्स आ रहे हैं। और कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो आ, मतलब जिसकी समाधान जरूरी है, जैसे कई फैक्ट्रीज या कई कमर्शियल एक्टिविटी रेजिडेंशियल एरिया में चल रही है और इसके बारे में प्रशासनिक स्तर पे या जो एजेंसीज हैं, नगर निगम है या अन्य डेवलपमेंट अथॉरिटी है, उनको इसकी चेकिंग करके इस पे कार्रवाई करनी चाहिए। कई इलीगल फैक्ट्री चल रहे हैं कई जगह, इसके बारे में जानकारी होते ही इसको संबंधित विभाग द्वारा बंद करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर फायर फाइटिंग की कोई व्यवस्था नहीं होती है, लाइसेंस नहीं होती है और वहाँ पर खतरा सबसे ज़्यादा रहती है। अब फायर सेफ्टी के लिए यूपी में एक महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है, वो है ऑनलाइन एनओसी सिस्टम। इस सिस्टम में एप्लीकेशन, एनओसी एप्लीकेशन के 15 दिन के अंदर एनओसी जारी करना होता है या अगर कोई कमी है आवेदन पत्र में तो उसको रिजेक्ट किया जाता है। कुल मिला के 15 दिन टाइम दी जाती है और ये बिल्कुल ऑनलाइन है, इसमें किसी प्रकार की कंप्लेनेंट या एप्लीकेंट से कोई संपर्क नहीं किया जाता है और इसमें बिल्कुल ट्रांसपेरेंट तरीके से एनओसी जारी करने की ये सिस्टम उत्तर प्रदेश में इंट्रोड्यूस किया गया है। लगभग एक साल पहले से ये सिस्टम चल रही है। तो इस प्रकार हमने आग के रोकथाम के लिए और ट्रांसपेरेंट एनओसी जारी करने के लिए ये सिस्टम बनवाए हैं और मेरा विश्वास है कि हमारे जो भी दमकल विभाग के स्टाफ हैं, उपकरण हैं, उनको रेडीनेस में हम रखते हैं। रिस्पांस टाइम कम से कम हो, पब्लिक में प्रचार प्रसार, पब्लिक को जागरूक करने के लिए जो भी हो सकता है वो सब किया जाए और एनओसी जारी किया जाए, मॉक ड्रिल्स निरंतर जारी लागू हो। इस प्रकार हम आग पे काबू प्रिवेंट कर सकते हैं, आग दुर, अग्नि दुर्घटना और आग पे काबू पाया जा सकता है।
सर, बड़ी बात यह है कि लखनऊ में एक होटल कांड हुआ, उसके बाद तमाम ऐसे लोगों को हटाया गया। मैन पावर की कमी है, विभाग में भी मैन पावर की काफ़ी कमी है, लेकिन आम आदमी को जागरूक करने के लिए जिस तरीके से एक आप ही के विभाग के गाजियाबाद में सीएफओ हैं, उन्होंने बहत्तर हज़ार लोगों को ट्रेंड कर दिया, फायर फाइटर बना दिया, तो क्या इसके लिए कोई प्रशंसा होनी चाहिए उनकी, या अन्य जिलों में जो ऐसे काम नहीं कर रहे हैं उन्हें कुछ नोटिस देनी चाहिए कि क्या आम जनता को जागरूक करना उनका पहला दायित्व है?
नहीं, बिल्कुल। इसमें आपके जानकारी के लिए मैं बता दूं कि हर महीने fire man of the month एक हम प्रशंसा पत्र जारी करते हैं हर महीने और उनके फोटोग्राफ भी लगाई जाती है। और इसमें जो अच्छे काम कर रहे हैं फायरमैन या फायर सर्विस के कोई भी अधिकारी कर्मचारी, उनका काम का आंकलन करके committee fireman of the month बना दे। इसके अलावा तमाम प्रशंसा पत्र जो भी अच्छी कार्य होता है उसमें प्रशंसा पत्र, पुरस्कार के अलावा मेडल, अगर बहुत बहादुरी का काम है तो प्रेसिडेंट्स गैलेंट्री मेडल तक भी रिकमेंड किया जाता है। तो ये सब प्रक्रिया मतलब निरंतर चलती रहती है। और जो गाजियाबाद में उन्होंने फायर फाइटर्स की जो उन्होंने ट्रेनिंग दिया है और बहुत ही अच्छी काम है और ये कार्य जो है और जिलों में भी हम करवाएंगे। कुछ जगह अच्छे काम हो रहे हैं, प्रचार प्रसार इसमें एटा में हमारे जो सीएफओ हैं वो लगातार जो है लगभग प्रतिदिन वो अपने कार्यालय के काम निपटाने के बाद प्रचार प्रसार और प्रशिक्षण में पूरा समय देते हैं और हमने उनको उनके कार्य की अनुकरण करके और सीएफओज को भी कहा है कि आप भी ज़्यादा से ज़्यादा समय प्रशिक्षण और इसमें लगाएं ताकि जनता को जागरूक करें। इस जागरूकता से अग्नि दुर्घटना काफ़ी हद तक काबू पाया जा सकता है।
सर, एक और सवाल है कि जब अभी हाल में ही आपने कई होटलों को, कई बिल्डिंगों को नोटिस जारी की थी, उसके बाद वो मामला ठप हो गया, उन नोटिसों का क्या कोई नया फरमान जारी किया, रिमाइंडर भेजा गया, कैसे उनको बताया जाएगा कि आप दुर्घटना के मुहाने पर खड़े हैं, सुरक्षित होने के लिए कुछ तो उन्हें करना होगा, विभाग उसके लिए क्या कुछ समन्वय बना रहा है उन विभागों से जो इनके लिए जिम्मेदार हैं, फायर विभाग इसका कोई कदम उठाने जा रहा है?
देखिए, फायर सेफ्टी ऑडिट हम समय समय पर करते हैं। पिछले कई महीनों से हम हॉस्पिटल्स के फायर ऑडिट के, महत्वपूर्ण हॉस्पिटल्स के फायर ऑडिट किए हैं, स्कूलों का किए हैं, जो सरकारी भवन हैं, जो औद्योगिक भवन हैं, उनके भी फायर ऑडिट हुई है। और जहां जो कमी ऑडिट के दौरान प्रकाश में आया है उसको लेखबद्ध करके संबंधित विभागों को, संबंधित सक्षम अधिकारियों को दिया गया है और उसको जो कमियां हैं दुरुस्त करने के लिए एक समय होता है, कुछ रीजनेबल टाइम दी जाती है। उस समय के बाद अगर नहीं हुआ है फिर रिमाइंडर भी भेजी जाती है। ये एक निरंतर प्रक्रिया है। तो निश्चित रूप से हमने अपना जो फर्ज है वो हमने निभाया है और यही मैं बता सकता हूँ।
धन्यवाद। ये थे विश्वजीत महापात्रा जी, डीजी फायर, जिनका साफ कहना है कि उत्तर प्रदेश तमाम ऐसे मुद्दों से लड़ रहा है, मानव संसाधन की कमी के बावजूद भी विभाग पूरी तैयार हो रहा है धीरे धीरे कि आम जनता को जागरूक कर सके कि आग से बचें और अपने परिवार को भी बचाएं। कैमरा पर्सन राजकुमार के साथ मैं विजय त्रिपाठी, Expose India, लखनऊ।